अब गाइस देखते हैं कि किस तरीके से bubble shot algorithm काम करता है अब हम pass 1 पर आते हैं ठीक है अब यहाँ पर क्या होगा 5 और 2 को हम compare करेंगे अगर 5 2 से greater है तो हम यहाँ पर swap कर देंगे तो यहाँ पर क्या आजाएगा 2 5 1 4 3 यह हो गया pass 1 का पहला comparison pass 1 में कितने comparison होंगे total number of elements कितने है 5 ठीक है 5 minus pass number 1 तो 4 comparison इस pass में होने वाले है तो पहला comparison हमने कर लिया अब second comparison होगा 5 और 1 में ठीक है अब यहाँ पर 5 greater than 1 है क्या आप बहुत इजिली चेक कर सकते है 5 greater than 1 है तो swap कर दिया तो यहाँ पर output क्या है गा 2 1 5 4 3 यह हो गया second comparison total 4 करने अब तीसरा comparison क्या होगा 5 और 4 का ठीक है अब 5 greater than 4 है क्या येस तो हम swap कर देंगे तो यहाँ पर number क्या जाएंगे 2 1 4 5 3 अब fourth comparison क्या होगा 5 4 3 का 5 greater than 3 है क्या येस तो हम swap करेंगे तो यहाँ पर output क्याएंगा 2 1 5 5